मुई प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी अब से कुछी देर बाद उत्रकंड में चुनावी शंकनात करने जा रहे हैं पियम मोदी रूद्रपूर में रोडशो के साथ विशाल जनसभा को संबोधत करेंगे प्रधान मंत्री मोदी को सुनने के लिए बड़ी संख्या में लोग कारेकर मिस्थल पर पहुँच रहे हैं रूद्रपूर की विधायक शिव अरोडा का कहना है कि आज होने वाली रेली सब ही रिकॉर्ड तुर दे देखेर रूद्रपूर का इत्यासिक मेदान है यसी प्रधान मंत्री नरेंद्र जी जो विश्व के सरवादी के लोग प्रियर नेता जन जन के नेता है उनकी जितनी भी रैली होती है वो पिछले रिकाउड को तोड़के होती है इसी कारण से इस मैदान का नाम ही मोधी मैदान पर चुका है तो इस मोधी मैदान में इस बार की रैली पिछले सारे रिकाउड को तोड़ते हुए अतिहासिक होने वाली है इस देव भूमी के साथ प सब्सक्राइब गर्दान सब्सक्राइब कर रहा है सबी को प्रधानमत्री अवास जोजना में अवास मिलना है उजला जोजना में मिलना है पूरा भारत वासी इस समय गर्व मेसेश कर रहे हैं कि हम भारती है प्रधानमत्री नरिंद मुदी के नितुत में तो जिस तरीके से प्रधानमत्री नरिंद मुदी के नितुत विश्व म वाली है लाखो लाखो के संख्या में यहां पर लोग पहुंचने वाले हैं आज जो रूदरपूर में रैली हो रही है इससे पूरी कुमाओ की दो सीटे तो कवर होंगी इससे चुनाव परचार में तेजी भी दिख रही है अभी तक जो चुनाव नीरस सा था आज देखके ल अज़िताएं इसकारण से जो उत्सा होता है वह उत्सा कौना बढ़ जाता है तो वह उत्सा यहां पर गाराण मंद्यी आने के कान से कई गुना इस उत्तराखन में बढने वाला है कि हमारे यसी मुख्यमंतरी पुश्कर सिंग धामी जी के नितत में जिस तरीके से पिछले दो वर्स में काम हुए है और फिर प्रधान मंतरी जी का जो विशेश आसिरवाद इस देभूमे के साथ है पुश्कर सिंग धामी जी के साथ है उस कारण से इसी प्रधान मंतरी जी का आ जिन्होंने कहा है कि रूद्रपुर में होने वाली सभा पूरे कुमाओं को एक बड़ा संदेश देगी साथ ही बड़ी संख्या में ओटो से जो भारतिन्ता पाटी के प्रत्यासी हैं वो जीतेंगे कैमरा सयोगी अंजीत के साथ